Maharashtra के बदलापुर में बच्चियों के यौन शोषण का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि Akola से भी एक हैरान करने वाला मामला सामने आ गया। दरअसल Akola में एक सरकारी स्कूल के Teacher पर आठवीं कक्षा की छात्राओं को अश्लील video दिखाने का आरोप है। सरकारी अध्यापक द्वारा छात्राओं को अश्लील video दिखाने का मामला तब सामने आया जब छात्राओं ने आरोपी Teacher के खिलाफ बाल कल्याण विभाग में Toll Free Number पर Call कर शिकायत दर्ज कराई। छात्राओं ने Teacher पर आरोप लगाया कि करीब चार महीनों से Teacher उन्हें ऐसी गंदी video दिखा रहा था और उन्हें मजबूरन वह video देखनी पड़ती थी। छात्राओं ने आगे बताया कि आरोपी Teacher उन्हें बुरी तरह छूता था, साथ ही उनसे अश्लील बातें भी करता था। वहीं छात्राओं के शिकायत के बाद आरोपी Teacher पर एफआईआर भी दर्ज कर लिया गया है। पूछताछ के बाद आरोपी शिक्षक प्रमोद सरदार को हिरासत में भी ले लिया गया है। वहीं राज्य महिला आयोग की पूर्व सदस्य आशा मिर्ग ने शिक्षक के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। आपको बता दें कि इस घटना से पहले Maharashtra के बदलापुर से भी हैरान करने वाला मामला सामने आया था, जहां स्कूल अटेंडेंट ने करीब तीन से चार साल की बच्चियों का यौन शोषण किया था। घटना सामने आने के बाद लोगों ने इसका कड़ा विरोध किया था, जिसके बाद आरोपी अटेंडेंट पर पुलिस ने कार्रवाई की थी। बदलापुर में यह घटना घटित होने के बाद स्कूल प्रबंधन ने माफी मांगी थी, साथ ही प्रिंसिपल, क्लास Teacher और एक महिला अटेंडेंट को निलंबित करने का फैसला किया था, जबकि राज्य सरकार ने एक सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर सहित तीन पुलिस अधिकारियों को निलंबित करने का आदेश दिया था।
मी माजी सरपंच खाजीखेड, गाव सहकारी सोसायटी अध्यक्ष. आमच्या गावात खेळीमेळीचं वातावरण असताना अशी घटना घ घडणं हे गावासाठी.
वहीं बच्चियों के साथ बढ़ती ऐसी घटनाएं बेहद चिंताजनक हैं। अब सवाल यह है कि आखिर बच्चियों के साथ घट रही ऐसी घटनाओं पर रोक कब लगेगी।